नौस्टेंस कोश्चन नुमर 2, find the TSA, TSA मतलब total surface area, of a cone, its slant height is what, 21,000 दिजी गारा, slant height, slant height को हम L से शोग करते है, style is equals to कितना है, 21 meter, and diameter of the base is what, 24, diameter को 2 से डिवाइट कर तो, radius कितना हा जाएगा, 24 divided by 2, 2 1s आ, 2 1s आ, 2 2s आ, कितना हा गया, 12, 12 meter आ गया, ठीक है, base का जो, diameter था वो 24 था, 24 को 2 से डिवाइट किया, तो radius मिली है, हमको 12 meter, okay, चलो, बहुत बढ़िया, अब हमको क्या निकालना है, total surface area, यहाँ पर हमको निकालना है, what is the formula of total surface area of the cone, total surface area of the cone, याद आपको, याद करिए, total surface area कैसे निकालते थे, यह देखे, total surface area का मतलब, एक कोन है, total surface area का से लगा हुआ ठीक, तो अगर हम आपको paint करने के लिए बोले है, तो curve पर पर पेंट करोगे, curve मतलब किनारे किनारे वाले area पर पेंट करोगे, base पे भी paint करोगे, यह पूरा, बासमन बें, यानिके curve surface area plus base का area, ठीके ना, तो, curve surface area plus area of base, curve surface area of plus, area of what, circular base, circular base, याद आपको, बार कि अगर ऐसा कोंन है यह सरक्लर बेस है तो बेस का area based कि है रख सिर्कलर का अड़ीज इसको आउनीयार श्कॉपर आर्गास की रेडियस है ठीक है यह यह है नगकि़ शैद को शयुचन में अपक्ष्ट कॉछ कौश्ट काम भी तो आपको एक्जाम में सब डारेक्ट करना है आपको सिंप्ली लिखना है टोटल सर्फेस एरिया इस उकस टुपाई यार इंदा ब्रैकट एल प्लस आपको ड्राइब नहीं करना है वहाँ यह तो मैं बार-बार करके दिखाता हो ता कि आपको याद हो जाए पाई का वेल्व कुछ नहीं बोला है तो 22.7 लेंगे इंटू आर रेडिस कितना दिया है बताईए 12 मीटर इंदा ब्रैकट एल प्लस आर एल कितना है 21 और प्लस आर कितना है 12 है ठीक ना तो इन दोनों को मल्टिप्लाई कर लिजे 12 इंटू 22 इंटू 133 कर लो जो आजा इसको 7 से डिवाइट कर दो तो 12 इंटू सबसे बहले क्या करते हैं अगा सबसे वैले में काम करते हैं ने को 22 वान 7 पो ऐसे लिखे आइन देते इंटू 12 इंटू 33 करते हैं ठीड ना 33 3 x 12 कर लीजे 2 3 6 2 3 6 1 3 3 1 3 3 6 6 plus 3 9 3 396 आ गया हना तो इन दोनों को मुल्टीप्लाई किया कितना आ गया 396 अब 396 को 22 से मुल्टीप्लाई करना है ठीक ना मुल्टीप्लाई करना है तो 6 12 1 2 9 18 plus 1 90 1 2 36 17 थे ना फिर इन तो दू तो नाइन प्लकी ना जायेगा तो नाइन थे दो नाहीं और इदर 7 ठीक हुआ तो नाइन प्लस 2 11 11 7 एट प्लस नाइन सेवन्टी वन जाएगा सेवन एट एट सेवन वन तू ओके 22 इंटू 396 कितना आ गया एट थाउजन एट फ्यर्णा यहाट 1721 अपकर कुछ नहीं हुआ पर आपको अपको घ्रांगेंगे अहां नहीं है जबसे बैट तुम करने सब ना चाहिए यहाँ पर आजएट मां सबहन कितना वन फिर निक्स दिजुट कॉपी करेंगे दिए सेवन पिर सेवाइन तूजा फोर्टीन सेविंटीन मैनस फोर्टीन कितना आगे थी फिर नेक डिसित कॉपी करें गे वन को कितना जैगा 748 ओके फिर 11-8 कितना हो जाएगा थी यहां पर नुद कुछ निज दू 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 यह तू निज दू निजगा गुट दू आपने दू पॉर्द बुलिए सबन फॉर्द अट टॉन्टी एट ट्रवल माइनस एट कितना हो जाएगा फोर या टू मैनस टू कुछ निवाचेगा अब क्या करें अपॉइंट लगाएंगे तो यहाप पॉइंट लगा दिया या जी रोगा दिया ठीक है फिर सेवन सिक्षाइब गोता कुछ निवाचेगा फिर पॉइंट की हेल्प से जीरो लगाएंगे अभ्याने सुदेट्स अगर आपको डेसमेल आफ्टर डेसमेल टू प्लेस तक आंसर निकालना है करेक्ट तो आपको थ्री प्लेस तक निकाल के राउंड ओफ करना पड़ेगा मतब समझो जाँ पॉइं अब छोड़ दो क्यों कि डेसमल के बाद आप कम से कम कितनी प्लेस तक निकाल लें फ्री प्लेस तक निकाल लिए फिर राउंड ओफ कर लिजेगा ठीक है तो क्या रहा है आपका बताईए वन टू फोर फॉर पॉइंट बुली फाइफ सेवन अब लास में चेक करो लास में क्या लिखा हुआ है अगर लास में लिखा है जो कि फाइफ से क्या है छोटा तो हम आगे कुछ भी एड नहीं करेंगे ठीक है तो अगर इसको टू प्लेस तक हम राउंड ओफ करेंगे तो कितना आ जाएगा वन टू फोर फॉर पॉइंट फाइफ सेवन ही रहेगा नहीं सम बट यह आगया हमारा मेंटर स्कॉर्ड इस दा रिक्वाइड एरिया तो 1244.57 मेंटर स्कॉर्ड इस दा रिक्वाइड टोटल सर्फिस एडिया ओफ दा कॉन ओके कर ली जा है